आखिर किड किससे मिलने की बात कर रहा था? ये सवाल ना हर one piece फैंस के बीच में जरूर उठ रहा होगा जिसने भी एक हज़ार छप्पन चैप्टर रीड किया है, और सबके अलग अलग थॉट्स हैं यार। और यहाँ पर हमारे चैनल पे अपने थॉट्स भी रखेंगे कि कौन हो सकता है वो बंदा। देखो मैंने बहुत सारे थ्योरीज देखे इसको लेकर के, बहुत सारे लोगों के ओपिनियंस भी सुने, बहुत सारे लोग कमेंट में ये बोल रहे थे कि सिकी the golden lion से मिलने की बात कर रहा होगा। अब देखो यार सबका अपना अपना मानना है, लेकिन मेरे को जहां तक लगता है वो सिक्की से नहीं मिलेगा, because अगर वो सिक्की से मिलता है भाई, सिक्की किड के अंदर नहीं आएगा, किड उसके अंदर आएगा। और अगर किड को किसी के अंडर ही आना होता ना, वो काइडो के अंडर आ चुका होता, तो भूल जाओ कि किड किसी के अंडर रह के काम करेगा। तो मेरे को नहीं लगता कि वो सिक्की है यार। साथ ही साथ मैंने बहुत सारे और भी थ्योरीज देखे, लेकिन मुझे कोई ढंग का लगा नहीं। अब हाँ, ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि सिक्की नहीं हो सकता, हो भी सकता है यार, because theories तो थ्योरीज ही होते हैं, ये बस एक अजम्पशन टाइप है। और आज के वीडियो में जो थ्योरी होने वाला है वो भी उसी टाइप का वीडियो होने वाला है। तो आखिर कौन हो सकता है वो बंदा? अब देखो इसको लेकर के मैं भी यही सोच रहा था, और मैं और मेरा दोस्त आपस में कन्वर्सेशन कर रहे थे इसी टॉपिक को लेकर के। फिर जो उसने कहा, मेरे को जहां तक लगता है ये हो सकता है। ज्यादा बात को नहीं घुमाऊंगा, सीधे सीधे बोलता हूँ, किड जिस बंदे से मिलने की बात कर रहा था, जिसके बॉडी में जला हुआ स्कार है, वो कोई और नहीं, वो भी एक ओहारन ही होगा, जिस तरह से निको रॉबिन है। अब तुम बोलोगे ओहारा को तो भाई बस्टर कॉल से उड़ा दिया गया था। हाँ, मैं इस बात से एग्री करता हूँ कि उनको बस्टर कॉल से उड़ा दिया गया, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि कोई ना कोई सरवाइव कर गया होगा? जैसे निको रॉबिन बच गई थी, वैसे ही कोई ना कोई बच सकता है। और भाई बस्टर कॉल मारा था समझता हूँ, लेकिन हमें रॉबिन के एंगल से दिखाया गया तो वहां पर रॉबिन सरवाइव कर गई, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कोई ना कोई बच गया होगा जैसे तैसे करके, और उसके बॉडी में जला हुआ स्कार है, तो ज्यादा चांसेस ये बनते हैं कि हो सकता है वो कोई ओहारन ही हो, because buster call plus हमें एक और बात नहीं भूलना चाहिए, आकाइनो ने भी एक शिप को जला दिया था जहां पे बहुत सारे ओहारा के बच्चे थे। बट फिर भी हमने बहुत सारे कैरेक्टर्स को देखा है जो हमें ऐसे दिखा दिए जाता है कि वो मर चुका है, लेकिन वो दोबारा जिंदा होके आ जाता है। सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो यार सैबो है, जिसे हर कोई मरा हुआ समझ रहा था, लेकिन बाद में वो जिंदा होकर के आया ना। वहीं अगर मैं बात करने जाऊं एक और कैरेक्टर जिसे एनिमे वॉचर समझते हैं कि वो मर चुका है, लेकिन जो मांगा रीडर्स है उनको पता है कि वो बचा हुआ है। मैं बात कर रहा हूँ बॉन क्ले की। अब हाँ देखो, मैं मांगा स्टोरी के कवर पेज की नहीं लूंगा बात, because बहुत सारे लोग कवर पेज को फॉलो नहीं करते, बहुत सारे लोगों का मानना है कि कवर पेज ऐसे ही फालतू का रहता है। लेकिन जब बात आती है ओहारा की, भाई वहां के लोगों को बस्टर कॉल से पूरा उड़ा दिया गया, पर क्या ऐसा नहीं हो सकता कि कोई ना कोई कैरेक्टर बच गया होगा? हाँ भाई हो सकता है। और अब जब किड के पास दो रोड पॉनीक्लिफ आ चुके हैं, तो अब वो जाएगा उस बंदे के पास, और ऐसा हो सकता है कि वो किड की हेल्प भी करे, because यार ओहारा जब हिस्ट्री को लेकर पढ़ाई कर रहे थे, वो लोग पॉनिग्लिफ को रीड कर सकते हैं, तो वो लोग हो सकता है यार किड का साथ भी दे, तो उसके पास भी लूफी की तरह ही एक एडवांटेज होगा। इसके अलावा बात करूं कोजुकी सुकियाकी की, उसे भी सब कोई सोच रहे थे वो मर गया, लेकिन बाद में वो तो जिंदा होके आ गया। कोजुकी ओडेन जिंदा होकर वापस नहीं आ सकता because उसको पब्लिकली ओडा ने मारा है, समझ रहे हो ना बात। तो हाँ भाई, one piece में जितने भी हमें डेथ दिखाए जाते हैं जो कि कंफर्म वाले डेथ होते हैं, चाहे वो रॉजर का हो, एस का हो या ओडेन का हो, वो सब पब्लिक के सामने होते हैं, मतलब ज्यादातर लोगों के सामने उन्हें मारा जाता है। और ओहारा के केस में थोड़ा अलग टाइप का है, वहां पे पूरे उसके प्रजाति को ही भाई उड़ा दिया गया बस्टर कॉल के द्वारा। लेकिन फिर भी यार किसी के तो सर्वाइवल के चांसेस बनते हैं ना, जिस तरह से निको रॉबिन बच गई, हो सकता है किसी ना किसी तरह से कोई ना कोई बच गया होगा। और हाँ, तुम ये मत भूलना कि उस बंदे के बॉडी में जला हुआ स्कार है, और हो सकता है ये जला हुआ स्कार वो बस्टर कॉल से आया होगा, या फिर अकाइनो ने जब उस शिप को जला दिया तो वो भी बच्चा होगा रॉबिन के जैसे ही, और वो किसी ना किसी तरह से बच गया होगा, पर वो जला हुआ स्कार उसके बॉडी में आ गया। खैर देखो, ये बस एक अजम्पशन टाइप का है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि तुम उसके ऊपर पूरा हंड्रेड परसेंट बिलीव करो, because ये एक थ्योरी है और वो भी अजम्पशन वाला थ्योरी है। बस इतना तुम सोच लो कि ऐसा भी हो सकता है जैसे बग्गी वाले केस में हुआ था, और जो कुछ भी होगा वो हमें तो फ्यूचर में पता चल ही जाएगा यार। अब तुम सबका क्या विचार है, कमेंट बॉक्स खाली है, तुम सब कमेंट बॉक्स में अपनी राय दो। और हाँ, कल हम बात करेंगे कारीबो को लेके, कारीबो किसकी बात कर रहा होगा उस वीडियो का भी वेट करना। और वीडियो पसंद आया लाइक मारो, नहीं पसंद आया डिसलाइक मारो, चैनल पे नया आएगा सब्सक्राइब मारो, और हाँ बेल आइकन भी ऑन कर देना, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगा तुम्हारे पास नोटिफिकेशन चल जाएगा। और हाँ, मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।